19 अक्टूबर साल 1879 को मातिंगिनी हाजरा का जन्मन बंगाल प्रेसिडेंसी के तमलुक में हुआ वे भारत की महान क्रांतिकारियों में से एक थीम मातिंगिनी को गांधी बूढी के नाम से भी जाना जाता है साल 1933 में करबंदी आंदोलन को दबाने के लिए बंगाल के ततकालिन गवर्नर एंडर्सन तमलुक आए तो उनके विरोध में प्रदर्शन हुआ विरांगना मातिंगिनी हाजरा सबसे आगे काला जंडा लिए डठी रही साल 1942 में एक विरोध प्रदर्शन के लिए मातिंगिनी हाजरा लगभग 5000 लोगों के साथ सरकारी डाग बंगले पर पहुँच गई अंग्रेजों ने 72 साल की मातिंगिनी हाजरा को गोलियों से चलनी कर दिया लेकिन उन्होंने मरते दम तक तिरंगे को नहीं गिरने दिया और उनके मुँसे वंदे मातरम निकलता रहा 19 अक्टूबर साल 1910 को जाने माने खगोल भोतिक शास्त्री सुब्रमणियम चंदरशेखर का जन्म लाहोर में हुआ खोगोलिकी के खशेत्र में उनकी सबसे बड़ी सफलता उनके द्वारा प्रतिपादित चंदरशेखर सीमा नामक से धांत से हुई चंदरशेखर सीमा के प्रतिबादन के फल्सरूप ही न्यूट्रोन तारूं और ब्लेक होल्स का पता चला उन्होंने श्वित ड्वार्फ तारूं के समूँ की अधिक्तम आयू सीमा के निर्धारण की विवेचना की साल 1968 में उन्हें भारा सरकार द्वारा पद्म विभुशन से सम्मानित किया गया 1983 में उन्हें भौतिकी के नोबेल पुरसकार से नवाजा गया 19 अक्टुबर साल 1920 को पांडुरंग शास्त्री अठावले का जन्म बॉंबी प्रेसिडेंसी के रोहा में हुआ वो ये भारत के दार्शनिक आध्यात्मिक गुरू और समाज सुधारक थे उन्होंने साल 1954 में स्वाध्याई आंदोलन चलाया और स्वाध्याई परिवार की स्थापना की स्वाध्याई आंदोलन श्रीमत भगवत गीता पर आधारित आत्मग्यान का आंदोलन है जो भारत के एक लाख से अधिक गाउं में फैला हुआ है और इसके लाखुं सदस्य है पांदोरंग शास्त्री अठावले के जन्म दिन को मनुष्य गौरव दिन की रूप में मनाया जाता है साल 1999 में पांदोरंग शास्त्री को पद्म विभूशन से सम्मानित किया गया